ये जो आप सीन देख रहे हैं, ये कोई क्राइम पेट्रोल या सावधान इंडिया का नहीं है, बल्कि मेरे साथ हुई आज की घटना है, जिसमें मैं बाल बाल बची हूँ। शुक्र है भगवान का। ये यहाँ पे जाके सीटी टकराई और मेरे सर से ऊपर से जाके दाल के डिब्बे में जाके गिर गई यहाँ पे। अभी मैंने इसको बाहर निकाल के रखा है ये कुकर, और ये पूरा क्रैक हो चुका है ग्लास का जो मेरा ओवन। ये कुकर का ढक्कन जाके मेरे ऊपर सर के ऊपर से जाके इधर जाके गिरा है। मैं जस्ट गैस के पास में खड़ी थी। इस साल पुराना कुकर था, तो एक्चुअली में इसमें ये प्रॉब्लम थी कि सीटी नहीं आ रही थी, थोड़ा सा प्रेशर होता था और हम बंद कर देते थे और इसी वजह से ये चल रहा था। लेकिन इस छोटी सी लापरवाही की वजह से आज ये दुर्घटना हुई। घटना दुर्घटना नहीं कह सकते, भगवान ने मुझे तो बचा दिया, लाख लाख शुक्र। तो ध्यान रखिएगा सभी।
तो दोस्तों, आपने अभी एक वीडियो देखा जिसके अंदर आपने देखा कि एक जो घर की रसोई के अंदर किस तरीके से जो कुकर है ब्लास्ट होने की वजह से बिखरा पड़ा है, जो उसकी विसल है वो कहीं और पड़ी है, जो उसका ढक्कन है कहीं और पड़ा है, और जो मेन जो बॉडी है उसकी कुकर की वो कहीं और पड़ी है, और सारा तहस नहस हो चुका है। यहाँ तक कि जो एक ना टूटने वाला जो ग्लास होता है तो वो भी टूट चुका है। छत के ऊपर एक जो विसल होती है उसके जो टकराने का निशान बन चुका है, और शायद इन्होंने घर में खिचड़ी ही पकाई थी या दाल पकाई थी तो उसका भी सब पूरे मतलब जैसे रसोई के अंदर फैला पड़ा है। तो ये किस रीज़न से हुआ है, हालांकि उन लेडीज़ ने बताया, लेकिन मैं भी आपको अच्छे तरीके से बता देता हूँ। तो ये देखो कि काफ़ी समय तक हमें घर में कुकर यूज़ करते रहते हैं, मतलब हमने नया कुकर लिया और उसको 10-12 साल तक यूज़ किया, तो उसके अंदर क्या हो जाते हैं कि जैमिंग प्रॉब्लम हो जाती है, कुकर जैम हो जाते हैं। rubber तो मान लो हम कभी कभार चेंज करा लेते हैं, लेकिन वो कुकर का उतना लाइफ नहीं होती, उतनी मियाद नहीं होती, 10 साल हद होते हैं। तो अगर आपके भी घर में अगर कोई कुकर है जो 10 साल, मतलब ये समझिए 8 साल से या 6 साल से पुराना कुकर है, तो आप उसे बदल कर नया कुकर ले आइए। ऐसे नहीं है कि ये कुकर आपको फेंकना पड़ेगा, बल्कि ये कुकर जो पुराने वाले कुकर है ये सेल हो जाते हैं, बिक जाते हैं और उसके बदले अच्छी खासी आपको कीमत मिल जाती है। कीमत दे के थोड़े से पैसे ऊपर लगा के आप एक नॉर्मल साइज का कुकर घर में ला सकते हैं। जो मेल लोग होते हैं तो उनको इन चीज़ की परवाह नहीं रहती, लेकिन उनको परवाह करनी चाहिए लेडीज़ की। अगर वो घर से बाहर है और घर के अंदर इस तरीके का नुकसान हो जाए तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, बहुत बड़ी बड़ी जो दुर्घटना हो सकती है। हालांकि इस लेडीज़ के साथ इतना नहीं हुआ, लेकिन शायद हो सकता था। तो अगर आपके भी घर में ऐसा कुकर है पुराना, तो आपके साथ ऐसी दुर्घटना या घटना ना हो तो आज ही आप अपना कुकर चेंज कीजिए, वरना आपको पछताना पड़ सकता है। तो मैं हूं आपका दोस्त सुशील। आपने देखा ये वीडियो जिसके अंदर मैंने ये सारी जानकारी दी कि कुकर अगर पुराना हो जाए तो किस तरीके से हमें नुकसान हो सकता है। तो ऐसे लोग जिनके घर में आपने पुराने कुकर देखे हैं तो आप उनके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिए, उनको कहिए कि आप अपना कुकर चेंज करवा लीजिए, नहीं तो आपको पछताना पड़ेगा।
अब हम इस सीन को थोड़ा बारीकी से दोबारा देखते हैं। तो देखिए जो हालात देखिए किस तरीके का और के हैं। जो ये गैस चूल्हा है उसके भी देखिए जो शीशा है बिल्कुल टूट चुका है और जो कुकर की विसल है वो छत पे जाके टकराई और वहाँ का प्लस्तर उतर चुका है। और देखते हैं हम जो कुकर की विसल थी वो डब्बे में गिरी थी, लेकिन लेडीज़ ने बाहर निकाल दी थी। और देखिए क्या हालात हो चुके हैं, पूरा प्रेशर, क्योंकि कुकर के अंदर पूरा प्रेशर होता है। और ये इसका ढक्कन है, ये देखिए ये लेडीज़ के सिर के ऊपर से जाके गिरा और वहाँ पे नीचे फर्श पे गिर गया। और ये मेन कुकर है, हालांकि इसका कुछ नहीं बिगड़ा, अगर ये फट जाता तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता था। अक्सर होता ये है कि ये भी फट जाता है, लेकिन भारी नुकसान होने से बच गया। तो दोस्तों अगर आपके भी घर में पुराना कुकर है तो जल्दी से जल्दी प्लीज़ आप Replace कर लीजिए।